छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी की जिंदगी में क्रिकेट से भी ज्यादा अनिश्चितता रही है। शुक्रवार दोपहर तीन बजे उन्होंने रायपुर में अंतिम सांस ली। वो करीब दो हफ्ते से अस्पताल में भर्ती थे। जोगी हर बार योद्धा की तरह उभरे और एक नई राह पर खड़े दिखाई दिए। अजीत जोगी ने जो भी राह पकड़ी उसके शीर्ष पर जाकर ही रुके। पढ़ाई में gold medalist Jogi mechanical engineering में गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं। वो एक ऐसे व्यक्ति रहे जो आईपीएस और आईएएस दोनों के लिए चुने गए। दो साल तक वो आईपीएस और उसके बाद फिर आईएएस बने। कलेक्टर के तौर पर भी उनका रिकॉर्ड बेहद कारगर रहा। इंदौर और रायपुर कलेक्टर रहते हुए उन्होंने अलग ही छाप छोड़ी। राजनीति में आए तो सीधे राज्यसभा सांसद और उसके बाद मध्य प्रदेश से टूटकर बने छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री बने। खुद प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने इंदौर कलेक्टर अजीत जोगी को नेता बनाया था। उन्नीस सौ पचासी शहर इंदौर, रात का वक्त, रेसिडेंसी एरिया स्थित कलेक्टर का बंगला। कलेक्टर साहब सो रहे हैं। अचानक फोन बजता है। दौड़कर एक कर्मचारी उठता है, बताता है कि कलेक्टर साहब सो गए हैं। फोन की दूसरी तरफ से अधिकार भरे स्वर में आदेश आता है, कलेक्टर साहब को उठाइए और बात करवाइए। साहब जगाए जाते हैं, फोन पर आते हैं। दूसरी तरफ से आवाज़ आती है, ये फोन था प्रधानमंत्री राजीव गांधी के पीए वी जॉर्ज का और फोन उठाने वाले थे अजीत जोगी, नेता नहीं कलेक्टर अजीत जोगी। उसी रात ढाई घंटे बाद जब दिग्विजय सिंह कलेक्टर आवास पहुंचे, राजीव गांधी का संदेश अजीत जोगी को दिया। कुछ ही घंटों में इंदौर कलेक्टर नेता जोगी बन चुके थे। कांग्रेस ज्वाइन कर ली। कुछ दिन बाद उनको कांग्रेस की All India Committee for Welfare of Scheduled Caste and Tribes के मेंबर बना दिया गया। कुछ ही महीनों में वो राज्यसभा भेज दिए गए। अजीत जोगी कांग्रेस में राजीव की पसंद से आए थे। ये वो वक्त था जब राजीव ओल्ड गार्ड्स को ठिकाने लगाकर नई टीम बना रहे थे। मध्य प्रदेश से दिग्विजय सिंह उनकी सूची में शीर्ष पर थे। छत्तीसगढ़ जैसे आदिवासी इलाके के लिहाज से जरूरत लगी एक नए लड़के की, एक ऐसा युवा जो कि विद्याचरण श्यामचरण शुक्ला ब्रदर्स को चुनौती दे सके। इस तरह राजीव एंड कंपनी की नजर गई जोगी पर, एक तेज तर्रार आईएएस जो बोलता भी बहुत कम था, काम भी करता था। कांग्रेस में आने के बाद अजीत की गांधी परिवार से नजदीकियां बढ़ती रही। अजीत जोगी सीधी और शहडोल में लंबे समय तक कलेक्टर रहे। सीधी में पड़ता है चुरहट, जहां के अर्जुन सिंह का उस वक्त मध्य प्रदेश में सिक्का चलता था। अजीत जोगी ने हवा का रुख भाप अर्जुन सिंह को अपना गॉडफादर बना लिया। बड़ा हाथ सिर पर आया तो अजीत खुद को पिछड़ी और अति पिछड़ी जातियों का नेता मानने लगे। इतने बड़े जो दिग्विजय सिंह उन्हें राजनीति में लाए थे, उनके ही खिलाफ मोर्चा खोल दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.